Hello friends, welcome again. मैं हूं अर्पित और जैसा कि मैंने लास्ट एपिसोड में आपसे वादा किया था कि हम नेक्स्ट एपिसोड में या नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे the terror से रिलेटेड शॉर्ट क्वेश्चंस या और डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन, मतलब कि बड़े क्वेश्चन भी, लॉन्ग क्वेश्चन भी, क्योंकि यहाँ पर मैंने सेवन क्वेश्चन लिए हैं और the terror जिसके राइटर हैं गाय डे मैपसेंट, जो कि एक फ्रेंच राइटर हैं। ये स्टोरी ओरिजिनली फ्रेंच लैंग्वेज में लिखी गई है और यहाँ पर इसे ट्रांसलेट करके आपके सिलेबस में आई है। तो इससे रिलेटेड आज हम क्वेश्चन आंसर डिस्कस करेंगे और यहाँ पर टोटल मैंने सेवन क्वेश्चंस लिए हुए हैं। इसमें से पहला क्वेश्चन जो है ये बिल्कुल विस्तृत उत्तरीय लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है। तो आइए चलिए देखते हैं। What is the theme of the story the terror, या फिर इस क्वेश्चन को और कैसे पूछा जा सकता है कि what is the summary of the story the terror, यानी कि चाहे थीम पूछे चाहे समरी पूछे, आप दोनों में ही ये आंसर लिख सकते हैं। और इसके अलावा describe the autumn evening that change the narrator's life, यानी कि उस ऑटम इवनिंग, उस ऑटम की शाम के बारे को डिस्क्राइब करिए जिसने कि नैरेटर की ज़िंदगी को बदल दिया। Will marriage solve the narrator's problem, और क्या मैरिज यानी कि शादी जो है वो नैरेटर की प्रॉब्लम को सॉल्व कर देगी, ये आपको इसका आंसर देना है। तो आइए चलिए शुरू करते हैं कि Monsieur Raymond writes in the letter to his friend. देखो इस ये कहानी होती कैसे है कि जो रेमन नाम का जो आदमी है ये एक लेटर लिख रहा है अपने फ्रेंड को। तो जो मॉन्सियर रेमन है जो कि राइटर है, राइट्स अ लेटर, वो एक लेटर लिखता है अपने फ्रेंड को जिसका नाम है पियरे डेकोसला। देखो इन लोग क्योंकि फ्रेंच हैं, ये फ्रेंच लैंग्वेज में लिखी गई तो इनके नाम आपको थोड़े अजीब लग सकते हैं। तो पियरे डेकोसला या डेकोसले, जो भी करेक्ट प्रोनाउंसिएशन हो, I am I am also not good in French, तो नियर बाई प्रोनाउंसिएट ही कर सकते हैं। तो ये क्या है कि अपने फ्रेंड को जो है एक लेटर लिखता है the day before his wedding, अपनी शादी के पहले के दिन। और मैडमोसेले लाजोले, और इसकी मैडमोसेले लाजोले जो है रेमन्स ब्राइड टू बी, जो कि उसकी होने वाली पत्नी है, is a middle class woman, वो एक मिडिल क्लास वुमन है ऑफ मॉडेस्ट मीन्स, यानी कि मिडिल क्लास में भी लोअर मिडिल क्लास की है, ज़्यादा पैसे वैसे वाली नहीं है, मॉडेस्ट है मतलब कि ज़्यादा संपन्न नहीं है। विद नो एविडेंट फ्लॉज, और उसमें कोई भी ऐसी कमी नहीं है, कोई एविडेंट फ्लॉ नहीं है, मतलब कि बहुत कम हाइट की हो, बहुत मोटी हो या बहुत लंबी हो या कुछ भी, तो ऐसा कोई एविडेंट फ्लॉ उसके अंदर नहीं है इस औरत के अंदर जो होने वाली वाइफ है इसकी, जिसका नाम है मेडमोसेले लाजोले।
फिर आगे देखते हैं, तो ये एक मॉडेस्ट मीन्स की महिला है जिसमें कोई एविडेंट फ्लॉ नहीं है, और Raymond had only seen her a few times, और रेमन ने भी उसे केवल एक दो बार ही देखा है। ही इन्फॉर्म्स his friend, और वो अपने फ्रेंड को बताता है that he has made the decision to marry her, कि उसने उससे शादी करने का डिसीजन इसलिए लिया है because he is frightened of being alone, क्योंकि उसे अकेले रहने से डर लगता है। He claims to be terrified of himself, और वो दावा करता है कि वो अपने आप से ही डरता है, ऑफ हैविंग टेरिफाइंग थॉट्स, क्योंकि जब वो अकेला होता है तो उसके मन में जो है टेरिफाइंग थॉट्स यानी कि डरावने ख्याल आते हैं, ऑफ लूजिंग his sanity, कि वो अपनी जो है सोचने समझने की ताकत को, अपनी सैनिटी को वो खो देगा, यानी पागलपन की ओर वो जा रहा है। Of feeling a strange disquiet in his mind, और उसे अपने मन में एक अजीब सी अशांति महसूस होती है। He is even afraid of his own voice, और यहाँ तक कि वो अपनी खुद की आवाज़ से भी डरता है। However he is unsure of what it is that frighten him, और यही वजह है कि वो इस बात के लिए श्योर नहीं है या फिर अनश्योर है कि वो क्या चीज़ है जो उसे डरा रही है। His problem began one autumn, उसकी ये जो प्रॉब्लम थी वो एक ऑटम की इवनिंग में शुरू होती है, the previous year, पिछले साल। अच्छा देखो, ये कहानी शुरू करने से पहले मैं आपको ये भी बता दूं कि ये सच्चाई है, ये जो इसके राइटर थे वो वास्तव में इस तरीके की समस्याओं से गुजर रहे थे और बहुत कम उम्र में ही उनकी डेथ भी हो गई थी गाई डी मोपासां की, ठीक, और उन्हें one of the greatest writer of all time, story writer माना जाता है। तो चलिए देखते हैं कि क्या कह रहा है लेटर में, अपने फ्रेंड को क्या लिख रहा है कि his problem began one autumn evening previous year, यानी कि उसकी जो समस्या थी, उसकी जो प्रॉब्लम थी वो पिछले साल एक ऑटम सीजन की इवनिंग में शुरू हुई थी। He return to his building, H I जो लिखा है इसको एच आई एस कर दीजिएगा। He return to his building on a rainy day, तो एक बरसात के दिन में वो वापस अपने घर आता है। After wandering for a while, कुछ देर इधर उधर घूमने के बाद, he goes to his room, वो अपने कमरे में जाता है। When he janitor allow him in, यानी कि जब जो है उसका मकान मालिक कहता है कि हाँ ठीक है अब जाओ, तो वो अपने घर में जाता है। Learns that the door is unlock, और तभी वो देखता है कि जो डोर है, जो दरवाज़ा है उसके घर का, वो अनलॉक है, यानी लॉक नहीं है। And discovers a man asleep in a chair, और उसे ऐसा एहसास होता है कि कोई आदमी है वो चेयर पर, जो आराम कुर्सी होती है हिलती रहती है, आपने हिंदी मूवी में भूत वाली चेयर देखी होगी, तो उस पर कोई आदमी सोया हुआ है। नियर टू the fire, जहाँ पर आग जल रही है पास में ही, क्योंकि बहुत ठंडे, ठंडा देश है, अ, फ्रांस, यूरोप ही पूरा काफ़ी ठंडा है, तो वहाँ पर जो है, अ, कमरे में चिमनियाँ होती हैं और जिनसे धुआं बाहर निकलता है और कमरे में ही आग जलाई जाती है। तो वहीं आग के पास कुर्सी पर कोई आदमी सोया हुआ है, ऐसा उसको महसूस होता है। एज he gets closer, और जब वो उसके पास जाता है, he notice that there is no one there, तो वो देखता है कि अरे यहाँ तो कोई भी नहीं है। The seat was vacant, और जो चेयर है, जो सीट है वो खाली है, कोई वहाँ नहीं है। He thinks about his experience for a long time before, और वो काफ़ी समय तक इस चीज़ के बारे में सोचता रहता है बिफोर गोइंग टू बेड, यानी कि going to be and extinguishing the candle, यानी कि वो कैंडल जलाने के काफ़ी देर बाद तक जो है इस चीज़ के बारे में वो सोचता रहता है। He thinks he sees the man again a few minutes later, और तभी उसको लगता है कि जैसे उसने एक बार फिर से उसी आदमी को देखा है। He has seated in the same chair, और एक बार फिर से वो आदमी उसी चेयर पर बैठा है बाय the dying fire, जहां पर आग जो है वो बस बिल्कुल धीमी सी पड़ चुकी है, वहीं पर वो आदमी बैठा है। When when Raymond strikes a match, और जब जो है रेमन जो माचिस है उसको जो जलाता है, मैच मतलब माचिस, मैच को स्ट्राइक करता है, यानी जब माचिस जलाता है, ही रियलाइजेस that, तब उसे एहसास होता है he is once again mistaken, कि वहां कोई नहीं था, एक बार फिर से ये उसको कोई भ्रम हुआ है। He places the chair behind his bed, और वो चेयर को फिर फाइनली अपने बेड के पीछे रख देता है। This time a short while later he falls asleep, और थोड़ी देर बाद जो है वो सो जाता है। But dreams of what he had experienced after entering his room, लेकिन फिर वो वही सब कुछ सपने में देखता है जो हुआ था इस कमरे में आने के बाद। He feels better, और वो बेटर महसूस करता है। When the sun comes up, जब दिन हो जाता है, जब सुबह हो जाती है। And sleeps peacefully until mid day, और शांति से वो सोता रहता है दोपहर के समय तक। He convinces himself he only had a fever and a nightmare, और वो अपने आप को कन्विंस करता है, अपने आप को समझाता है कि केवल उसको फीवर है और जो है एक उसने डरावना सपना देखा है। नाइटमेयर मतलब डरावना सपना। And that evening believing everything is back to normal, और वो मानता है कि अब सब कुछ जो है नॉर्मल हो गया है। He dines out and goes to the theatre, और जो है वो जाता है और थिएटर वगैरह भी जाता है, मतलब बाहर काफ़ी घूमता टहलता है। However on his way home, लेकिन फिर जब वो वापस लौट रहा होता है, he is concerned that he will have another hallucination, तो उसको अब ये चिंता है कि उसे एक बार फिर से हेलुसिनेशन हो सकता है। हेलुसिनेशन का मतलब होता है कि आपको ऐसी चीज़ें दिखाई दें जो वास्तव में वहाँ नहीं हैं। जैसे अभी आप कमरे में बैठे हैं और आपको लगे कि बगल में आपके बेड पर एक भालू बैठा हुआ है, तो असल में तो ये पॉसिबल ही नहीं है, लेकिन आपको दिखाई दे, तो इसी को बोलते हैं हेलुसिनेशन। तो अब उसे चिंता है कि जब मैं वापस जाऊंगा तो हो सकता है कि मुझे एक बार फिर से एक और हेलुसिनेशन का सामना पड़े। And wanders aimlessly for an hour before arriving home, और इसलिए वो इधर उधर टहलता रहता है एमलेसली, मतलब बिना किसी वजह के एक घंटे तक वो घर जाने के पहले केवल इधर उधर सड़कों पर ही घूमता रहता है।
लेकिन करे क्या, घर तो आखिर जाना ही है। He waits ten minute outside his door. तो अपने घर के दरवाजे के बाहर भी वो दस मिनट तक खड़ा रहता है, अंदर जाने की उसकी हिम्मत ही नहीं पड़ती रहती है। He waits ten minutes outside his door before gathering the confidence to unlock it, यानी कि वो हिम्मत जुटाता रहता है कि वो अपने घर का दरवाज़ा खोले। दस मिनट तक जो है वो घर के बाहर खड़ा रहता है एंड एंटर, और फिर वो हिम्मत करके अंदर जाता है। He enters the bedroom and glances towards the fireplace after lighting a candle. तो कमरे के भीतर जाता है और ग्लांस मतलब नज़र डालना, और नज़र डालता है किस ओर? फायर प्लेस की तरफ, एक कैंडल जलाने के बाद। नथिंग, और वहां पर कुछ भी नहीं रहता है। However he remains unsettled and does not sleep well. लेकिन इसके हालांकि वहां रहता कुछ नहीं है, लेकिन फिर भी जो है वो अनसेटल्ड रहता है, यानी कि थोड़ा परेशान रहता है और जो है ठीक से सो नहीं पाता। फ्रॉम that time forward, और उसी समय से a fear of being alone grips him, अकेलेपन का जो डर है वो उसको जो है घेर लेता है या अपने कब्जे में ले लेता है। He does not believe in ghost, वह भूत वगैरह में विश्वास नहीं करता। स्टिल he remains uneasy, लेकिन इसके बावजूद भी वो अनईजी यानी कि बेचैन महसूस करता है। He believes that marriage will be the perfect cure for all his problems, और वो ये भी मानता है कि जो शादी है वही उसकी प्रॉब्लम का समाधान है। For he will no longer be alone, क्योंकि तब वो अकेला नहीं होगा। देखो ये कहानी जो है ये कई चीज़ों के बारे में है। असल में यहाँ पर यह भी दिखाया जा रहा है कि किस तरह से जो है ये जो आदमी है इसके लिए एक औरत केवल जो है मतलब यूज़ की चीज़ है, उसको कोई लेना देना नहीं है अपने वाइफ से। He don't love her, he is not even connected with her in any way. उसको तो बस खाली ये चाहिए कि अच्छा ठीक है मुझको बहुत से डर लग रहा है तो क्या करो कि शादी कर लो, कोई होना चाहिए, कौन हो इससे मतलब नहीं है, बस कोई भी हो। जैसे कि कोई आपकी बकरी है, कोई आपका कुत्ता है, तो ऐसे एक पत्नी भी है, बस इतनी ही वैल्यू उसके लिए अपनी वाइफ के है। तो ये थी स्टोरी इसकी। तो आप यहाँ पर ऊपर जो मैंने क्वेश्चन कई सारे दिए थे उन सब के आंसर में इसको लिखा जा सकता है, ठीक। तो अब चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, give a main theme of the story theterror. ये बहुत ही अच्छी स्टोरी तो है, लेकिन एक बात मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि आप असल में किस बात से डरते हैं? अगर आप कहीं अकेले हैं, घर में अकेले हैं आप या किसी भी जगह अकेले हैं, तो आप अकेले होने से डरते हैं या फिर आपको डर है कि आप असल में अकेले नहीं हैं, कोई और भी है वहाँ पे? तो बताइए फिर कि आप अकेले होने से डरते हैं कि इस बात से डरते हैं कि आप अकेले नहीं हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Give a main theme of the story the terror. Guy de Maupassant is a famous French author in the nineteen century. ये नाइनटीन सेंचुरी के फेमस फ्रेंच ऑथर थे। Most of his stories illustrate dark scenes, और उनकी स्टोरी के जो ज़्यादातर जो है स्टोरी थी वो डार्क सीन्स इलस्ट्रेट करती थी एंड आउटलैंडिश एक्सपीरियंस, और ऐसे एक्सपीरियंस जो है जो कि एवरीडे लाइफ के ऐसे एक्सपीरियंस के बारे में होती थी जो कि आउटलैंडिश है, यानी कि इस दुनिया के नहीं हैं। Among which the terror is one of the most typical, और इन कहानियों में से जो टेरर है वो one of the most typical story है, बिल्कुल इनके स्टाइल की स्टोरी है। This short story tells about single faced man. ये शॉर्ट स्टोरी जो है एक सिंगल फेस्ड मैन के बारे में है, who witnessed a illusion of himself sitting in the room, जो कि विटनेस करता है एक भ्रम का, उसे ऐसा लगता है कि जैसे कि रूम में कोई बैठा है, तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि वो खुद ही बैठा है, ऐसा उसको महसूस होता है। After turning home late at night, और ऐसा कब होता है? जब वो एक दिन देर रात को जो है अपने घर आता है। He was haunted, तो बहुत डर जाता है। And then decided to marry to free himself from the fear, और फिर खुद को इस डर से आज़ाद करने के लिए वो शादी करने का फैसला करता है। The story is usually simply regarded as a mysterious short story. इस स्टोरी को जो है सिंपली एक मिस्टीरियस शॉर्ट स्टोरी के रूप में देखा जाता है अबाउट सुपर नेचुरल फेनोमेना, जो कि सुपर नेचुरल फेनोमेना के बारे में, सुपर नेचुरल मतलब जो नेचुरल ना हो, ठीक, यानी कि भूत, सुपर नेचुरल फेनोमेना यानी कि सुपर नेचुरल घटनाओं पर आधारित है। ऑन the other hand, इसके अलावा it can also be considered a more personal perspective, इसे एक और ज़्यादा पर्सनल पर्सपेक्टिव के रूप में भी देखा जा सकता है, पर्टिकुलरली the psychiatric perspective, खासतौर से एक साइकेट्रिक पर्सपेक्टिव से, यानी कि किसी के मानसिक या साइकोलॉजी से रिलेटेड पर्सपेक्टिव से। One of the most stimulating questions about the story's real meaning is whether the main character in the terror is the victim of an anxiety disorder. तो जो one of the most stimulating question, जो सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है, स्टिमुलेटिंग क्वेश्चन है अबाउट the stories, story की रियल मीनिंग के बारे में, वो ये है कि क्या जो मेन कैरेक्टर है इस स्टोरी का, the terror का, वो विक्टिम है यानी शिकार है एन एंग्जाइटी डिसऑर्डर का, which leads to extremely frightening symptom of him, जिसकी वजह से जो है उस, उसके अंदर कैसे जो है सिम्टम आ गए हैं, बहुत ही ज़्यादा वो डरा हुआ है, तो वो इसका शिकार है। It is also pointed out that emptiness in life can lead to this disorder. इसके अलावा आप ये भी देख सकते हैं कि अगर किसी इंसान की ज़िंदगी बिल्कुल एम्प्टी है, बिल्कुल खाली है, आपकी ज़िंदगी में बिल्कुल खालीपन है, तो फिर इस तरीके का डिसऑर्डर जो है आपको हो सकता है, या आपकी ज़िंदगी का जो खालीपन है वो ही आपको इस तरीके के डिसऑर्डर की ओर ले जा सकता है।
इन the story यानी कि इस कहानी में the author describes that the character always feels lonely and bored यानी कि इस स्टोरी में जो है ऑथर डिस्क्राइब करता है कि जो कैरेक्टर है वो हमेशा अकेला और बोर्ड महसूस करता है। He tries to break his loneliness by looking for friends but failed और वो कोशिश करता है अपने अकेलेपन को दूर करने के लिए लोगों से दोस्ती करने की कोशिश करता है, लेकिन वो फेल हो जाता है। Even he himself admitted that और वो खुद ही इस बात को एडमिट भी करता है। He is there just because I am alone कि वो यहाँ पर है, क्यों है? क्योंकि मैं अकेला हूँ। तो ही मतलब वो जो इंसान जो ये जिसको ये देखता है वहाँ चेयर पर बैठा हुआ। तो ये लेटर में लिखता भी है अपने दोस्त को कि वो मैं जानता हूँ कि वो भूत उत्पन्न तो मैं यकीन करता नहीं हूँ, मैं जानता हूँ कि वो यहाँ पर क्यों है, वो इसीलिए है क्योंकि मैं अकेला हूँ, मेरे अकेलेपन की वजह से वो यहाँ पर है। It means he is always aware that, इसका मतलब ये है कि जो राइटर है वो हमेशा अवेयर था इस बात के प्रति, that the source of the fear in his lack of companions, वो जो सोर्स यानी कि ओरिजिन, कारण जो है उसके डर का वो क्या है, his lack of companions, कि उसके कोई साथी नहीं है, इस वजह से यही उसके डर का कारण है। He decides to solve this problem of loneliness by getting married, और अपने लोनलीनेस, इसीलिए वो अपने लोनलीनेस की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए शादी करने का फैसला करता है। Next question, narrate the climax of theterror. The climax occurs as Monsieur Ramon recounts the moment when he returns from an outing to a restaurant. तो रेस्टोरेंट का सही प्रोनाउंसिएशन है रेस्टोरेंट। तो स्टोरी जो है ये इसका क्लाइमैक्स क्या है? क्लाइमैक्स मतलब बिल्कुल पीक, अंत। तो इसका क्लाइमैक्स है कि जब रैमन नाम का ये आदमी जो है वो याद करता है उस समय के बारे में जब वो लौट कर आता है, अ, एक रेस्टोरेंट से वापस अपने घर, एंड अ थिएटर, और एक थिएटर से मतलब कोई मूवी वगैरह देखकर वापस आता है, but is reluctant to go into his bedroom, लेकिन जो है उसकी वापस अपने बेडरूम में जाने की इच्छा नहीं है, for fear of seeing the phantom, क्योंकि उसे डर है कि वो एक बार फिर से उस भूत को देखेगा, अगर अंदर जाएगा तो उसे डर लगता रहता है। However after mustering courage, लेकिन फिर जो है जब वो अपनी हिम्मत जुटाता है, अंदर भीतर जाने की करेज को वो मस्टर करता है, जुटाता है, ही एंटर्स, तब वो कमरे में घुसता है। I kicked open my bedroom door, तो ये लेटर से ही ये हिस्सा लिया गया है कि I kicked open my bedroom door, यानी कि मैंने अपने बेडरूम के दरवाजे को खोला।
Which was partly open, जो कि थोड़ा आधा खुला हुआ था। And cast a frightened glance towards the fireplace, और मैंने नज़र डाली जो है फायर प्लेस की तरफ। There was nothing, वहाँ पर कुछ नहीं था। आह what a relief, कितना मुझे रिलीफ मिला ये देख कर कि वहाँ कोई नहीं है। एंड what a delight, बल्कि कितनी खुशी मिली ये देखकर कि वहाँ पर कोई नहीं है। What a deliverance, बल्कि ये कहें कि मुझे मुक्ति मिली। डिलीवरेंस मतलब मुक्ति, मुझे एक तरीके से मुक्ति मिली ये देखकर कि वहाँ पर कोई नहीं था। I walked up and down briskly and boldly, तब मैं, मैं हिम्मत से जो है पूरा उस कमरे में बोल्डली मैं वॉक अप करने लगा। But I was not altogether reassured, लेकिन अभी भी मेरे मन में शंका थी। And kept turning round with a jump, और बीच बीच में मैं जंप करके बिल्कुल मुड़ कर देखता था। The very shadow in the corners disquieted me, और जो मेरी खुद की ही परछाई थी वो ही मुझे डरा दे रही थी। Next question, name the character in the story theterror, यानी कि इस स्टोरी में कौन-कौन से कैरेक्टर हैं, आपको उनके नाम बताने हैं, उनके बारे में बताना है। तो इसमें पहला कैरेक्टर तो यही है, मोजियर रैमन। तो रैमन कौन है? Narrator who lives in Paris, तो नैरेटर जो कि पेरिस में रहता है। His apparent hallucinations and nervous state of mind indicate that he is mentally unstable, और उसका जो अपेरेंट हेलुसिनेशन है और जो उसकी नर्वस स्टेट ऑफ माइंड है वो इस ओर इशारा करती है कि वो मेंटली अनस्टेबल इंसान है, जैसा कि इसके राइटर गाय डे मॉपसेंट वास्तव में भी थे। As was the author himself, जैसा कि ऑथर खुद भी थे। Maupassant toward the end of his short life apparently is a result of his earlier development of syphilis. और जो है देखो सिफिलिस एक तरीके की बीमारी है, तो मैपसेंट जो थे उनका जो एंड हुआ उनकी छोटी सी लाइफ का, वो किस चीज़ का रिजल्ट था? वो हो सकता है कि सिफिलिस का रिजल्ट था, आइदर कॉन्जेटिकली और थ्रू सेक्सुअल कॉन्टैक्ट। तो ये जो है हो सकता है कि जो है ये खुद ही डेवलप हुई हो या फिर सेक्सुअल कॉन्टैक्ट के द्वारा, यानी किसी के साथ फिजिकल रिलेशन बनाने की वजह से हुई हो। And of overwork and the use of drugs and alcohol. तो सिफिलिस के अलावा और किस वजह से उस, इनकी जल्दी ही डेथ हो गई थी मैपसेंट की? ओवरवर्क, यानी कि बहुत ज़्यादा काम करने की वजह से, सोते नहीं थे, काम ही करते रहते थे, लिखते ही रहते थे। And use of drugs and alcohol, और इसके अलावा ड्रग्स और अल्कोहल भी बहुत भारी मात्रा में लेते थे, इस वजह से इनकी बहुत कम उम्र में ही डेथ हो गई थी। Maupassant died in an asylum, और जो मैपसेंट थे उनकी मौत एक अजाइलम में होती है। अजाइलम क्या होता है? जैसे आपको नशे की लत या इस तरीके की दिमागी समस्याएं हो जाती हैं तो उससे छुटकारा दिलाने के लिए लोगों को अजाइलम में भेजा जाता है। वैसे अजाइलम का शाब्दिक अर्थ है शरण स्थली।
तो दूसरा जो है कैरेक्टर है पियरे डेकॉल्सले, जो कि उसका दोस्त है, narrator's friend, to whom he reveals his fear, जिसको कि वो लेटर लिखता है और अपने डर के बारे में बताता है। नेक्स्ट कैरेक्टर है जेनिटर एंड पॉटर। ये लोग कौन हैं? अभी तो इनकी बात तो आई ही नहीं, तो देखते हैं कौन है। Man who work in the apartment building where the narrator live, यानी कि ये दो आदमी हैं जो उस अपार्टमेंट की बिल्डिंग में काम करते हैं जहां पर कि नैरेटर रहता है। They are referred to in the story, यानी कि इस स्टोरी में उनका उल्लेख आता है, but are not described और कोटेड, लेकिन उनके बारे में कुछ बताया नहीं गया है। नेक्स्ट है मैडमोसेले लाजोले। तो ये तो आप जानते हैं कि नैरेटर्स ब्राइड टू बी, यानी कि नैरेटर की होने वाली पत्नी, यानी कि वो औरत या लड़की जिससे इसने शादी करने का फैसला किया है। Next question, write a note on the title of the terror, यानी कि देखो इस मूवी का जो टाइटल है the terror, इसके बारे में आपको लिखना है कि मतलब ये टाइटल, the terror title कितना उचित है, कितना सही है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो देखिए, क्योंकि आप जानते ही हैं कि ये स्टोरी ओरिजिनली फ्रेंच लैंग्वेज में लिखी गई थी, तो इसका वास्तविक टाइटल the terror नहीं है, लुई है। तो देखते हैं, the original French title Louis is a personal pronoun that may mean he, him, her, it, to him, to her और टू it. तो जो ओरिजिनल फ्रेंच टाइटल है ये एक पर्सनल प्रोनाउन है, जिसका मतलब हो सकता है ही यानी कि वह, या हिम, या हर, या it. It मतलब कोई निर्जीव, ही और हर तो जो है, आ, किसी मेल और फीमेल के लिए, और इट निर्जीव के लिए। टू हिम, टू हर, तो ये असल में ये लुई जो है ये किसके लिए कहा गया है? वो जो इंसान था जिसे अपने कमरे में चेयर पे बैठे हुए देखता है उसके लिए लुई टाइटल था, ठीक। तो ये इन चीज़ों को इंडिकेट करता है, इसका मतलब है लुई का मतलब है he, him, her, it, to him या टू हर और टू it. In मैपसेंट स्टोरी, यानी कि मैपसेंट की स्टोरी में Louis refers to the figure he sees in the chair. Louis किसकी ओर रेफर करता है? उस फिगर की ओर जिसे कि वो चेयर पर देखता है। ही रोट फर्दर, और उसने आगे लिखा भी है, I was afraid of seeing him again, कि मैं उसे दोबारा देखने से डरता था, कि मुझे डर था कि वो मुझे दोबारा ना दिख जाए। I was not afraid of him, मैं उससे नहीं डरता था। Not afraid of his presence, उसके प्रेजेंस से भी मैं नहीं डरता था। In which I did not believe, क्योंकि मैं मानता ही नहीं था कि वास्तव में यहाँ पर कोई है। इन न तो मैं उस आदमी से डरता था या उस चीज़ से डरता था, ना मैं उसके यहाँ पर होने से डरता था, क्योंकि मैं जानता था कि वो यहाँ है ही नहीं है। But I was afraid of being deceived again, बल्कि मुझे डर केवल इस बात का था कि एक बार फिर से मुझे धोखा ना हो जाए।
ठीक, वो एक बार फिर से धोखा खाने से डरता था कि मुझे भ्रम ना हो जाए कि यहाँ पर वो है, क्योंकि ये तो मैं जानता ही हूँ कि वो कभी यहाँ पर था ही नहीं। मैं केवल उस भ्रम से या उस धोखे से डरता हूँ कि मुझे एहसास हो कि यहाँ पर कोई है। I was afraid of some fresh hallucination, और मुझे डर था किसी फ्रेश हेलुसिनेशन का, यानी इस तरीके के भ्रम का। Afraid lest fear should take possession of me, और मुझे डर था कि कहीं एक बार फिर से जो है डर जो है वो मुझे अपनी गिरफ्त में ना ले ले। तो इसीलिए the terror title जो है वो बिल्कुल सही टाइटल है, क्योंकि असल में उसे डर था कि कहीं डर उसे अपने शिकंजे में ना ले ले। Next question, write a note on narration and conflict in theterror, यानी कि आपको जो है इस स्टोरी के नरेशन और कॉन्फ्लिक्ट, नरेशन मतलब कहानी कहने का तरीका और कॉन्फ्लिक्ट मतलब टकराव। तो द, तो theterror स्टोरी में जो नरेशन और कॉन्फ्लिक्ट मौजूद है उस पर आपको लिखना है। The narrator Monsieur Ramon tells his story, तो जो नरेटर है रैमन वो अपनी स्टोरी बताता है, Monsieur Ramon, in first person point of view. First person point of view मतलब कहानी कहने का ऐसा तरीका जिसमें जो कुछ है वो आपके ही साथ हो रहा, उसी व्यक्ति के साथ हो रहा है जो कि कहानी सुना रहा है। Because he is mentally unstable, और क्योंकि वो मेंटली अनस्टेबल है, and because he recounts events only as he sees और इंटरप्रेट्स देम, और क्योंकि पहली बात तो मेंटली अनस्टेबल है और दूसरी बात यह है कि वो घटनाओं को जो है उसी तरीके से जो है रिकाउंट करता है जैसे कि उसने उसे देखा है या जैसे उसने उसे समझा है। The reader can not be certain, तो रीडर इस बात के लिए निश्चित नहीं हो सकते that he presents an accurate account, कि उसने जो बात कही है वो सच है, और his experiences, या फिर जो वो अनुभव बता रहा है वास्तव में वैसा ही हुआ होगा, इसके लिए रीडर कभी भी श्योर नहीं हो सकते हैं। Monsieur Ramon suffers from both internal and external conflict, तो ये जो कैरेक्टर है ये इंटरनल और एक्सटर्नल कॉन्फ्लिक्ट से जो है जूझ रहा है। On the one hand he agonizes about his mental state, एक तो उसके अंदर एगोनी है, दुख है अपनी मेंटल स्टेट को लेकर। ऑन द अदर हैंड, और दूसरी तरफ he frets about what he saw on the chair next to the fireplace, और वो इस बात से भी परेशान है कि उसने फायर प्लेस पर क्या देखा। तो देखो भाई, एक इंसान जिसकी मेंटल स्टेज पर पहले ही जो है प्रश्न लगा हुआ है, उसने क्या देखा है इस पर आप कितना भरोसा करेंगे, क्योंकि वो तो पहले ही कह रहा है कि मेरी मेंटल स्टेट ठीक नहीं है। True He rejects the existence of the supernatural, और ये सच है कि वो सुपरनेचुरल के एग्जिस्टेंस को, यानी किसी भूत प्रेत के एग्जिस्टेंस को वो रिजेक्ट करता है पूरी तरह से कि नहीं, ऐसा होता ही नहीं है। However when he hides the chair, लेकिन जब वो चेयर को उधर पीछे की तरफ छुपा देता है जिससे कि उस पर कोई बैठा हुआ उसे दिखाई ना दे, he betrays a fear that the incorporeal intruder is real. तब जो है वो इस डर को जो है मतलब एक तरीके से दिखाता है कि जो इंट्रूडर है, इंट्रूडर का मतलब होता है जो दूसरे के क्षेत्र में प्रवेश कर जाए, घुसपैठिया, ठीक, कि जो इंट्रूडर है, जो घुसपैठिया है, वो रियल है, वास्तव में है। तो ये डर तब जो है दिखाई देता है जब वो असल में उस चेयर को हटाता है कि जब तुम भाई इतने आश्वस्त हो कि कोई भूत वूत है ही नहीं, तो फिर तुम्हें चेयर हटाने की क्या ज़रूरत थी। तो ये कॉन्फ्लिक्ट है इस स्टोरी का। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है ये हमारा आज का कि which type of work is the terror by Guy de Maupassant and in which year was it published. कि ये किस तरीके का काम है, किस तरीके की राइटिंग है the terror Guy de Maupassant की, और किस साल ये पब्लिश हुई थी। तो the terror, जिसका फ्रेंच टाइटल लुई है, ओरिजिनल टाइटल लुई है, is a short story, ये एक शॉर्ट स्टोरी है about a terrifying episode in the life, जो कि जिंदगी के एक डरावने एपिसोड के बारे में है, of an apparently mentally disturbed man, जो कि एक जो है मेंटली डिस्टर्ब से आदमी के बारे में है। It is one of many of the fantastic about bizarre और बिजैर, बिजैर मतलब अजीब, ठीक, तो बिजैर और चिमेरिकल हैपनिंग्स, यानी कि जो है ये बहुत सारी जो है फैंटास्टिक बिजैर जो है हैपनिंग्स में से एक है दैट मॉपसेंट रोट, यानी कि मॉपसेंट ने जो अनोखी राइटिंग्स लिखी हैं, जो अनोखी कहानियां लिखी हैं, उनमें से ये एक है। It first appeared in Gil Baile's magazine, तो ये पहली बार जो है आई थी गिल बायस मैगजीन में ऑन जुलाई थ्री एटीन एटी थ्री, यानी कि तीन जुलाई अठारह सौ तिरासी को ये पहली बार जो है पब्लिश हुई थी under the signature of Maufrigneuse. ये भी एक नाम है, मतलब बहुत बार होता क्या है कि राइटर जो है किसी दूसरे नाम से, जैसे आपका नाम है राजीव तो आप सचिन नाम से जो है कोई स्टोरी लिख दें, ठीक, तो ऐसा राइटर बहुत करते हैं, बहुत कॉमन प्रैक्टिस है। तो ये मॉफ्रिंगनियस नाम के जो है सिग्नेचर से, यानी इस नाम से जो है राइटर के ये पब्लिश हुई थी। In 1904 it was published in the compendium Les Sources Redoli. देखो ये अजीब अजीब नाम इसलिए हैं क्योंकि ये फ्रेंच लैंग्वेज के नाम हैं, ठीक है। तो 1904 में एक बार फिर से पब्लिश हुई थी, edited by Paul Ollendorff. Paul Ollendorff जो है इसके एडिटर थे, उन्होंने इस स्टोरी को एडिट किया था।
तो दोस्तों, ये हमारा वीडियो आज का हो गया कंप्लीट the terror का। नेक्स्ट एपिसोड में हम the barbers trade union को डिस्कस करेंगे। नहीं, इसे तो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो नेक्स्ट एपिसोड में हम आपका कोई और टॉपिक डिस्कस करेंगे। और आज के लिए बस इतना ही। Thank you.